Welcome to all of you. आप सभी का मैं एक बार स्वागत करता हूँ। आज हम लोग बात करेंगे आईपी एड्रेस के बारे में, ठीक है। कल हमारा जो लास्ट सेशन था उसमें हम लोग टेलीफोनी नंबर कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया गया, कौन सा नंबर दुनिया के किस कोने में होगा, किस तरीके से बांटा गया, इस बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था। उसमें हमने क्या देखा था कि एक टेलीफोन नंबर है जो हमने यहाँ पे लिखा था, दोबारा से फटाफट रिपीट करते हैं। प्लस नाइन वन एक टेलीफोन नंबर है, one two zero two seven double five, उसके बाद वन सिक्स फोर, ठीक है। एक नंबर हमने लिखा था कल, इस पे हम लोग बात कर रहे थे और हमने ये देखा था कि ये जो कोई भी टेलीफोन नंबर है वो दो भागों में बटा होता है। एक फिक्स पार्ट होता है जिससे मुझे इस बात की जानकारी मिलती है कि ये जो टेलीफोन नंबर है दुनिया के किस कोने में है। दूसरा आपका कस्टमर का सीरियल नंबर, जैसे ट्रिपल जीरो से स्टार्ट होगा, जीरो जीरो वन, फाइनली वो ट्रिपल नाइन तक जाएगा। ये बात हम लोगों ने लास्ट सेशन में डिस्कस किया था। साथ में ये भी डिस्कस किया था कि टोटल जो संख्या तो हज़ार होती है, लेकिन जो पहला नंबर है जो ट्रिपल जीरो है और लास्ट में ट्रिपल नाइन है, ये किसी भी कस्टमर को हम नहीं देते हैं। तो जो टोटल संख्या आती है हज़ार में से माइनस टू नाइन नाइन आती है। बेसिक बेसिक आइडिया हम लोगों ने लिया था, ठीक है। ये क्या हुआ था कि चाहे लैंडलाइन हो चाहे मोबाइल हो, सब पे <coughs> टेलीफोन नंबर बांटने का कॉन्सेप्ट यही था। लेकिन एक इंडिया के अंदर एक घटना घटी, टू जी स्कैम के नाम में आप लोग जानते हैं। उस समय अब जैसा कि हम लोगों ने ट्रेडिशनल नेटवर्क के बारे में हम बात कर रहे थे, जो लाइनें थी टेलीफोन लाइनें, उसमें क्या था कि जो टेलीफोन लाइनें बिछी हुई थी वो कॉपर वायर पे था। बाद में हम लोगों ने मोबाइल टावर लगा दिए गए, ठीक है। तो जो पहला मोबाइल शुरू किया गया था तो उसमें जो मोबाइल की व्यवस्था की गई थी वो था आपका सिंपली लैंडलाइन के जगह पे हम एक टावर लगा रहे थे, लेकिन जो टेलीफोन नंबर एक टेक्नोलॉजी जिसका नाम है सी डी एम ए, उस समय हमने जो टावर इस्तेमाल किया तो जो एक्सचेंज से जो दूरी थी, ये आपका टेलीफोन था और ये एक्सचेंज तक आ रहा था, बीच में डीपी पिलर कैबिनेट होते हुए, तो इसको हमने हटाकर यहाँ पे हमने टावर लगा दिया था, ठीक है। और जो टेलीफोन नंबर थे बिल्कुल वैसे ही थे जैसे कि लैंडलाइन के थे। ये हमारा C D M A technology था। जीएसएम तो बाद में आया, जब गवर्नमेंट ने कहा, सैम पित्रोदा ने कहा कि आपको एक तो नई लाइन बिछानी पड़ेगी, दूसरी चीज़ ये बोला कि आपको सिर्फ वायर के ऊपर डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा। तो हमने टावर लगाए और टावर से जो कॉपर वायर एक्सचेंज तक आ रहा था उसको हम लोगों ने वायरलेस कर दिया, ठीक है। लेकिन रिलायंस उस समय नया नया एक कंपनी आई थी, कर लो दुनिया मुट्ठी में स्लोगन के साथ में। तो उसने क्या किया, अपने साथ हैंडसेट भी बांटा। जो सीडीएमए टेक्नोलॉजी था, उसका जो टेलीफोन नंबर था बिल्कुल सेम था, क्योंकि लैंडलाइन की जगह रिप्लेस कर रहे थे। Nine one one two zero two seven double five, ठीक है ना। अगर जैसे यहाँ वन टू ज़ीरो है तो मैंने कहा कहाँ का होगा, गाजियाबाद नोएडा। अगर ज़ीरो फाइव फोर टू है तो कहाँ का, वाराणसी का। ज़ीरो डबल वन है तो आप दिल्ली का। इतनी चीज़ें तो हम नंबर देख के समझ पाते हैं कि नंबर कहाँ का है। लेकिन रिलायंस ने क्या किया, उस नंबर पे रोमिंग कर दी, यानी बंदा बैठा हुआ है, अगर किसी का टेलीफोन नंबर सपोज करो ये है प्लस नाइन वन, ठीक है ना, वन वन है, उसके बाद आपका two seven double five one six five four, इस तरह से नंबर है, ठीक है। तो ये जो टेलीफोन है डबल वन, ये दिल्ली में होना चाहिए, लेकिन जब उसने रोमिंग दे दी तो ये बंदा जो था ये उठकर बनारस में बैठा है, मान लो वाराणसी में बैठा हुआ है, ठीक है। आपको तो लग रहा है कि मैंने तो दिल्ली नंबर मिलाया, लेकिन रियली में वो जा कहाँ बैठा है, बनारस में बैठा है। तो यहाँ पे जब मार्केट में आया तो ये टू जी स्कैम के नाम से आया कि घोटाला दे दिया, यानी कि इसमें जो लाइसेंस देने में लापरवाही बरती गई अननेसेसरी, क्योंकि ये ये नियम था कि ये उसी एरिया में रखा जाना चाहिए, लेकिन आम पब्लिक परेशान ना हो तो फिर गवर्नमेंट ने कहा ठीक है, थ्री जी नई टेक्नोलॉजी बीएसएनएल ने लाया। उस समय ये कहा गया कि ये कॉन्सेप्ट तो वही रहेगा, लेकिन इसके पहले चूंकि सॉफ्टवेयर अच्छा सा डेवलप हो गया तो आपको एक नई आईडी दे दी गई, यानी आपका टेलीफोन नंबर आप कुछ भी हो सकता है, आप कुछ भी रख सकते हो, कोई मतलब नहीं। लेकिन जब इस आईडी का पीछे रिवर्ट करेंगे तो उसका जो यूनिक आईडी होगी वो बिल्कुल वही होगा जो पहले मैंने आपको बताया। कहने का मतलब आपका मोबाइल अगर दस डिजिट का भी है, कुछ भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हम उसका रिवर्स करेंगे, उसके पीछे हम जाने की कोशिश करेंगे तो सॉफ्टवेयर में हमें इस बात की जानकारी मिलेगी कि इसका जो यूनिक आईडी है plus nine one one two zero इस तरह से मिलेगा, और मैं जान पाऊंगा कि मोबाइल किस एरिया का है। और इसका फायदा और हुआ कि आपका नंबर अब तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन यूनिक आईडी कंपनी के अंदर फिक्स होगा, तो आप किसी भी कंपनी में चले जाओ, यूनिक आईडी आपकी नहीं बदलेगी, नंबर भी फिक्स रहेगा और यूनिक आईडी आपकी उस कंपनी के हिसाब से आपको अलॉटमेंट कर दिया जाएगा। इसीलिए आजकल ये इसका फायदा ये मिला कि आप किसी भी कंपनी में रह सकते हैं, नंबर आपका फिक्स हो जाएगा। घोटाला हुआ ठीक है, लेकिन उसका एक एडवांटेज भी हमें मिला। क्लियर होगी बात आपको? ठीक है। इसीलिए मोबाइल के नंबर, लैंडलाइन के नंबर आज की डेट में सिस्टमेटिक नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पीछे कोई चीज बदल, पीछे बिल्कुल सेम मैनर में जैसे पहले बताएगा उसी तरह से ही nine one one two zero defined है, ठीक है। ये तो रहा टेलीफोन नंबर का। और for your kind information, telephone number पहले आया, शहरों का पिन कोड बाद में आया। पहले हमारा डिपार्टमेंट का नाम था पोस्ट एंड टेलीग्राफ डिपार्टमेंट, टेलीफोन तो बाद में आया, इस डिपार्टमेंट का पोस्ट और टेलीग्राफ, ठीक है ना, और फिर पिन कोड को जनरेट किया गया। यानी टेलीफोन नंबर पहले था, पिन कोड, और पिन कोड आपको मालूम है उस शहर का पर्टिकुलर एरिया की पहचान होती है कि जहां जहां पोस्टल ऑफिस है उसके अकॉर्डिंगली इसको डिस्ट्रीब्यूट किया गया। तो टेलीफोन नंबर से ही शुरू हुआ था और ये चीजें आज कहाँ तक है आपको मालूम है। क्योंकि अब सॉफ्टवेयर आ गया तो टेलीफोन नंबर कुछ भी रख सकते हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पीछे का कॉन्सेप्ट चेंज हो गया। कॉन्सेप्ट बिल्कुल काइंड बिल्कुल सेम होगा जैसा मैंने अभी बताया, ठीक है। अब हम आते हैं आईपी एड्रेस। पहले इंसान बात करते थे तो डेसिमल नंबर था, जो अभी आपके सामने हम एक दूसरे को, और आप अभी इस युग में हैं कि आपको इस बात की जानकारी है कि डेसिमल नंबर हम कहते किसको हैं, ठीक है। लेकिन समय बदला, अब नया कॉन्सेप्ट आया, ठीक है, आईपी एड्रेस, क्योंकि मशीनें आपस में बात कर रही हैं। तो सन 2005 से पहले अगर हम बात करें, ठीक है ना, बिफोर, तो केवल हमारे पास एक शब्द सुनाई देता था, आईपी एड्रेस। ये क्या है, the new version आप कह सकते हो, the new version of telephone number. और इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो डेफिनेटली ये भी जो आईपी एड्रेस है वो भी बिल्कुल वैसे ही बटा होगा जैसे कि लैंडलाइन है, इसमें कोई चेंज नहीं होगा। लैंडलाइन का एक कॉन्सेप्ट आपको, लेकिन ये जो पुराना आईपी एड्रेस था ये केवल 32 बिट्स का था। बाइनरी का जो 32 बिट्स है, अगर मैं इसको बाय डिफॉल्ट अगर मैं चेंज करूं उसमें डेसिमल में तो 2 की पावर 32 होगा। तो ये कहने का मतलब है कि इसकी जो संख्या लिमिटेड हो गई। लेकिन हम बात कर रहे हैं आज के जमाने में हमारे एक चीज को आईपी एड्रेस देंगे, इवन अपने आप जो कपड़े भी पहनेंगे ना, इसको भी आईपी एड्रेस देने की बात चल रही है। तो भैया ये संख्या तो बहुत ही कम है, संभव ही नहीं हो पाएगा, ठीक है। आईपी एड्रेस किसी ने भी बनाया हो कोई फर्क नहीं पड़ता। एक नया आईपी एड्रेस का मार्केट में अवेलेबल था जिसको इंडिया और चाइना ने प्रैक्टिकल में ले आए, क्योंकि सबसे ज्यादा इंटरनेट यूजर कहाँ है, इंडिया और चाइना, ठीक है। तो उन्होंने कहा भाई इससे तुम्हारा बात नहीं बन रहा है, कुछ नया करो। तो एक नया आईपी एड्रेस लाए। तो जब उसको वो आपका था 128 बिट्स का, और जो नए वाला आईपी एड्रेस को इसको नया नाम किया, हमने लिखा आईपीवी सिक्स, और पुराने वाले का हमने नाम रख दिया आईपीवी फोर। समझ में आ गया? 2005 के पहले केवल एक शब्द सुनाई देता था आईपी एड्रेस, लेकिन समय की रिक्वायरमेंट थी कि हम हर एक डिवाइस को आईपी एड्रेस देंगे। एम आर डीएबल, मेरी आवाज आ रही है?
Yes sir yes sir.
Yes sir.
Okay. तो 2005 से पहले का जो आईपी एड्रेस था वो आईपीवी फोर कह दिया गया, और जो 2005 का था आईपीवी सिक्स। लेकिन आज भी अभी तक दिसंबर 2025, अभी 23 चल रहा है, करीब दो ढाई साल बाद तक अभी भी पूरा दुनिया का इंटरनेट, मैं और आप आपस में बात कर रहे हैं, ये इंटरनेट अभी भी आईपीवी फोर पे ही है। माइग्रेशन का काम चल रहा है, और for your kind information, India के अंदर ट्रेनिंग और डेवलपमेंट सेंटर जो पहला बना I P V six का, वो एल टी टी सी गाजियाबाद है। हमारा ही सेंटर जहाँ से आप ट्रेनिंग ले रहे हैं, आप गूगल पे जाइए आपको मिल जाएगा training. The first I P V training development centre with L T T C Ghaziabad. इसमें I T Kanpur के प्रोफेसर थे, I S C Bangalore से आपका है उसके भी कुछ प्रोफेसर थे और कुछ इंटरनेशनल रिसर्चर थे और I T U का कुछ मेंबर थे। उन लोगों ने इस चीज को यहाँ डेवलप किया और इसको माइग्रेट करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। और माइग्रेशन का काम चल रहा है, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ दिसंबर 2025 तक ये संभव हो पाएगा। फिलहाल अभी I P V four है। अब हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। I P V four है, ठीक है। अगर मैं इस तरह से लिखूं one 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 zero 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 one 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 one, तो मैं कहूँ क्या लिखा है थर्टी टू बिट, बड़ा कंफ्यूजन हो जाएगा। आपको इसको डेसिमल में बदलने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, हो सकता है कि आप सही तरीके से ना कर पाए, ठीक है ना। इसको दूसरे तरीके से समझिए। एक सिंपल सी बात है, चीजों को आसान कैसे बनाया जाए। आ, मान लीजिए आपके क्लासरूम है, आप अपने कॉलेज में पढ़ते हैं, किसी को अनम्यूट कर देते हैं। आ, रिया अनम्यूट प्लीज। बहुत सिंपल सा प्रैक्टिकल सवाल होगा, आप सभी को आंसर मालूम है। आ, मेरा सवाल ये है कि मान लीजिए आप अपने क्लासरूम में आपके 32 बैचमेट हैं, 32 स्टूडेंट हैं, आप जिस क्लास में पढ़ती हैं, मैं उस क्लासरूम में आऊं और मेरे पास चार काम है, I have four work, ठीक है, और मैं क्लासरूम में बच्चों से आप सभी के सामने अनाउंसमेंट करूं कि dear student I have four work, मेरे पास चार काम है, आप सभी लोग इस काम को मिलकर कल शाम तक पूरा करके दे दीजिए।
Yes sir. हम्म।
एक जनरल सी बात मैंने की, और आपके बैचमेट जितने भी स्टूडेंट हैं सभी को इस बात की जानकारी लिख जाए कि जो मैंने काम दिया बहुत ही बोरिया बोर बोर काम है, बोरियत है, बहुत ही बोर वाला, बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है इस काम को, आप करो या ना करो कोई स्टूडेंट, मेरे शहर आपके शहर पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है।
हम्म।
तो क्या लगता है कि आपके क्लास के बच्चे मिलकर उस काम को पूरा करेंगे, इसकी संभावना कितनी है?
अ, मतलब अगर उनको लगेगा कि कोई फायदा नहीं है तो कम ही चांस है करेंगे।
सब भागेंगे, प्रैक्टिकल बात है ना, It is not easy.
हाँ। Yes sir.
मतलब उसकी संभावना केवल 2-4% होगी क्योंकि क्लास में हर तरह के बच्चे होते हैं, लेकिन ज्यादातर ना वाले मिलेंगे, ठीक है।
हम्म। Yes sir.
अब इसी सेम पोजीशन है, अब मैं इस सिचुएशन को बदल देता हूं। मैं क्या करूं, क्लास में बत्तीस बत्तीस मैंने आठ आठ का चार ग्रुप बना दिया, आठ बच्चे इधर खड़े हो जाओ, आठ इधर खड़े हो जाओ, और सभी को कहा एक ग्रुप ए वाला काम कर ले, ग्रुप बी ए कर ले, ग्रुप सी ए, ग्रुप टी।
हम्म।
और मैं एक अनाउंसमेंट कर दूं कि जो भी स्टूडेंट काम पहले पूरा करके आएगा तो अभी जो वाइवा आने वाला 200 नंबर में उसको 200 नंबर मिलेंगे पहली पोजीशन में, और साथ में 15 दिन की छुट्टी भी मिलेगी।
हम्म।
जो दूसरे नंबर पे आएगा उसको 150 मिल जाएंगे, साथ में उसको छुट्टी नहीं मिलेगी। जो तीसरे नंबर पे आएगा उसको 100 नंबर मिलेंगे और छुट्टी नहीं मिलेगी। जो चौथे नंबर पे आएगा ना उसको नंबर मिलेंगे और छुट्टी भी नहीं मिलेगी, पढ़ के भी वाइवा देना पड़ेगा। आप क्या लगता है काम होगा कि नहीं?
सर अब तो पूरा होगा।
काम होगा कंपटीशन के साथ होगा।
हाँ।
ठीक है ना? तो वही चीज़ जो हम प्रैक्टिकल में करते वही चीज़ यहाँ भी हमने किया। ये जो 32 बिट्स था, इसको आसानी से आप म्यूट हो सकते हैं, इसको आसानी से हम लोग हैंडल नहीं कर सकते। अगर मैं इस तरह लिखूं दैट इज़ नॉट ईजी तो हम लोगों ने क्या किया, इसको आसान बनाने के लिए आठ आठ का चार ग्रुप बनाया। क्या हमने किया? किसने किया? एक आम इंसान ने किया, जिसने पहली बार, और डेफिनेटली यूएस ने किया था, पहली बार यूज़ किया था, उन्होंने आठ आठ बीट के चार ग्रुप बनाए। ठीक है, आठ आठ बीट के चार ग्रुप बना दिए। अब अब एक ग्रुप हो गया आठ बीट क्या, इसकी सारी गिनती शुरू होगी आठों बीट ज़ीरो से, one two three four five six seven eight. ठीक है, सारे बीट ज़ीरो शुरू होगी, वन से शुरू होगा, फिर वन ज़ीरो शुरू होगा, लास्ट में आठों बीट वन हो जाएगा। तो अगर मैं इसका डेसिमल की बात करूँ तो एक ग्रुप का डेसिमल शुरू होगा ज़ीरो से लेके ज़ीरो वन टू, और आठों बीट वन हो जाए तो इसकी वैल्यू आएगी टू फाइव फाइव। यानी जो भी आईपी एड्रेस होगा उसको लिखने का तरीका ये होगा, ज़ीरो अगर सबसे कम वाला होगा तो zero dot zero dot zero सारे ग्रुप में, और मैक्सिमम कहाँ तक जाएगा सारा group two five five two five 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 five. तो पहला काम तो ये किया कि आठ आठ ग्रुप में बताया, और इससे आपको आसानी हो गई कि कोई भी ग्रुप ज़ीरो से शुरू होगी और 255 तक जाएगा, इससे ऊपर तो जा ही नहीं सकता। ठीक है, तो अगर आपको मेरी बात पकड़ में आ गई होगी तो पहला चीज ये कि मैं यहाँ पे कुछ ऑप्शन लिखूं। ऑप्शन ए, कोई आईपी एड्रेस लिखा one nine two dot one six eight five dot four, option B लिख देता हूँ two five one dot zero dot zero dot three, तीसरा ऑप्शन लिख देता हूँ one fifty two dot two fifty six dot thirty two dot four, और ऑप्शन डी एक लिख देता हूँ zero dot zero dot zero dot five. अगर मैं आपसे सवाल पूछूं, जितना मैंने बताया उसके हिसाब से बताओ इसमें से कौन सा आईपी एड्रेस पॉसिबल नहीं है, चैट में लिख के बताइए, अटेंडेंस लग जाएगी। Which IP address is not possible, जो मैंने अभी बताया। यस, रिया का आंसर आ गया, बाकी यस हनुमान, और तीसरा कौन है, एक और सुहानी और आयुष, आप लोग भी लिख दिए सी। बिल्कुल इसमें कोई डाउट नहीं, क्योंकि ए वाला जो सी आपने क्यों बोला, नो डाउट, मुझे भी आप जो पकड़ समझता हूँ ये 255 से ज्यादा हो गया, इसलिए आईपी एड्रेस संभव नहीं है। तो पहली चीज तो क्लियर हो गई कि आईपी एड्रेस अपनी सुविधा के लिए आठ आठ का ग्रुप बनाया, इंसानों ने बनाया, ठीक है, और कोई ग्रुप इससे ज्यादा नहीं हो सकता। एक चीज तो क्लियर हो गई। दूसरा पॉइंट आते हैं, अब आईपी एड्रेस, अगर ये टेलीफोन नंबर मैं यहाँ पे दोबारा से लिख देता हूं, हमने जो टेलीफोन नंबर लिखा था उसी का मॉडिफिकेशन है one nine two nine one one two zero जो भी लिखा था उसी को लिख देता हूं ताकि याद रहे आपको, two seven double five one six four, ठीक है, यही था ना वन सिक्स फोर। ये जो टेलीफोन नंबर हम लिख रहे थे, ये जो टेलीफोन नंबर है ये दो भागों में बटा है, एक फिक्स पार्ट कहाँ से लेकर यहाँ तक ये फिक्स पार्ट में हो गया, ठीक है, और दूसरा हमारा ये कस्टमर वाला पार्ट हो गया, वेरिएबल पार्ट हो गया, ठीक है। ये दो भागों में बटा, इतना तो हम लोग जानते हैं, आपको याद अभी हमने आज दोबारा रिपीट भी किया था। अब कोई भी टेलीफोन नंबर होगा, ठीक है, टेलीफोन नंबर होगा one nine two, excuse me, one nine two dot one six eight five dot four, कोई भी टेलीफोन नंबर होगा। अगर मैं इस तरह से लिखूंगा तो ये आधी अधूरी बात होगी। क्यों? आ, एक सवाल पूछता हूं, सुहानी अनम्यूट हो जाइए। मैं स्क्रीन पे कुछ लिख, मैं स्क्रीन पे लिख रहा हूँ two five dot zero eight dot two thousand suppose करो, या टू थाउजेंड वन।
Yes sir.
तो मैं अगर आपसे पूछूं कि ये स्क्रीन पे क्या लिखा है, ये क्या चीज है, क्या चीज हो सकती है, क्या आंसर होगा? जनरल सवाल, एक डाटा क्या पॉसिबल है?
Sir सर डेट है ये।
आपको लग रहा है डेट है, बट गारंटी तो नहीं है। गारंटी दे सकती है नहीं ना, बट आप अपने Experience से, नॉलेज से जो दिखाई दे रहा है वो तो डेट लग रहा है, लेकिन ये डेट हो इस बात की गारंटी नहीं है।
No sir. No sir.
लेकिन अगर मैं इसी में आगे ये शब्द ऐड कर दूं
Yes data.
DOB, आप बताओ, अब तो श्योर हो गया ना, ठीक है ना।
Yes sir. Sir अब तो ये डेट। Yes sir.
उसी तरह से ये जो आईपी एड्रेस है ये अधूरा है। कभी भी जब आईपी एड्रेस परचेज करोगे डेफिनेटली फ्यूचर वाले में तो करना ही करना पड़ेगा। अभी आप ट्रांसफॉर्मेशन के दौर में है तो अभी आपको तो सिंपल इंटरनेट ले लिया काम हो गया, लेकिन समय आएगा तो सबको आईपी एड्रेस भी खरीदना है, ठीक है। तो आप ये आईपी एड्रेस जब भी खरीदोगे तो ये आ, इस तरह से आईपी एड्रेस नहीं मिलेगा, आईपी एड्रेस हमेशा मिलेगा इस तरह से one nine two dot one six eight five dot four slash twenty four, या तो ऐसे मिलेगा या फिर class C IP address one nine two dot one six eight five dot four, IP address ऐसे मिलेगा। यानी ये या तो स्लैश ट्वेंटी फोर लिखा होगा या स्लैश सी, ये क्लास सी लिखा, कभी भी केवल ये चीज नहीं मिलेगा। और आपको अपने आ, अपने जो प्रोफेशनल लाइफ है, आप जहां इंजीनियरिंग का काम करें या कोई और काम करें, तो ये दोनों बातें पूरी लिखनी पड़ेगी, तभी आपको समझ पाएगा कंप्लीट। जिस तरह से ये डेट ऑफ बर्थ भी तभी आपने माना, जब बाय डिफॉल्ट हम समझ गए कि आईपी एड्रेस लिखा है लेकिन श्योर नहीं है इस बात को, तो श्योरिटी लाने तो हमें लिखना पड़ेगा। जब ये आपको इस तरह से आईपी एड्रेस मिल जाएगा, मैं इसको क्लीन कर देता हूं, थोड़ा सा भीड़ हटा देते हैं। यानी जब कोई भी आईपी एड्रेस हो जाएगा, सपोज करो यहाँ पे one nine two dot one six eight five dot four, suppose करो प्लस ट्वेंटी फोर लिखा है, तो आपको हमेशा क्या क्या चीज निकालनी होती है, क्या चीज समझनी होती है। पहला क्वेश्चन ये पूछा जाएगा ऑप्शन ए कि इसका ये बताओ नेटवर्क आईडी बताओ। दूसरा हमारा ब्रॉडकास्ट आईडी बताओ। तीसरा हमारा आईपी रेंज बताइए या पूल बताइए। चौथा हमारा नंबर ऑफ़ आईपी बताइए। और लास्ट में एक सवाल पूछा जाता है सबनेट मास्क। ठीक है ना? ये सवाल हमेशा इतना ही मतलब है, हम लोगों के इससे ज्यादा जानने की जरूरत नहीं है। और ये जो चीज मैं बता रहा हूँ पूरी किताब में इतनी में खत्म हो जाएगी। जब भी कोई आईपी एड्रेस दिया जाएगा ये सवाल पूछ ही जाएँगे या इस चीज की जानकारी हमें होना चाहिए। यहाँ पे जो पहला टेलीफोन नंबर था, मैं आपसे पूछ रहा था जब मैं अभी आज भी बताया कि जो पहला टेलीफोन नंबर था ट्रिपल जीरो, वो क्या था, उसको हम लोग क्या बोलते थे, उस एक्सचेंज की आईडी। उसका नाम बदल के आईपी एड्रेस में जो एक्सचेंज आईडी था, एक्सचेंज अगर मैं इसका पूछूं दोबारा से लिख देते हैं, इसका जो है फर्स्ट टेलीफोन नंबर, पूरी बात लिखे तो आपको याद रहेगा। जो फर्स्ट टेलीफोन नंबर, ठीक है ना, वो आपका क्या था, यहाँ पे आएगा one plus nine one one two zero, ठीक है ना, two seven double five triple zero. इसको हम लोग क्या बोलते थे, एक्सचेंज आईडी। ये एक्सचेंज आईडी के लिए यूज किया जाता है, द फर्स्ट टेलीफोन नंबर, ठीक है ना। लास्ट टेलीफोन नंबर, ये हमने ऑलरेडी मैं लिख रहा हूँ ताकि वो समझ में रहे, याद रहे, plus nine one one two zero two seven double five triple nine. इसको हम क्या बोल रहे थे, ब्रॉडकास्ट आईडी। ऑलरेडी हमने पिछला लास्ट वीडियो देख लीजिएगा, ब्रॉडकास्ट आईडी, ठीक है ना। तो उसी तरह से ये जो पहला पुराने जमाने में, अब इसी का जो नया नाम है आज के जमाने में अगर हम बात करें, इसका जो नया नाम है आईपी एड्रेस में नेटवर्क आईडी हो गया। ब्रॉडकास्ट का नाम तो कोई बदला ही नहीं, वही रह गया। क्लियर हो गया ना। तो network ID nothing, first IP address. अब नाम बदल गया तो अब टेलीफोन तो नंबर नहीं बोल रहे, अब क्या बोल रहे हैं, आईपी एड्रेस। तो इसका मतलब फर्स्ट आईपी एड्रेस, ठीक है। और जो ब्रॉड ब्रॉडकास्ट हो गया लास्ट आईपी एड्रेस। क्लियर हो गई मेरी बात? ये चीज फाइंड आउट करना। तो अभी हम इन दो चीजों को देखते हैं। तो इसमें जो क्या था, इस टेलीफोन नंबर में तो बहुत आसान था कि हम कितना भाग फिक्स है कितना भाग कस्टमर का है वो हमने फाइंड आउट कर लिया। इतना भाग फिक्स हो गया, इतना भाग कस्टमर का है। तो डेफिनेटली आईपी एड्रेस में भी टेलीफोन नंबर का ही नया स्वरूप है, तो उसका कितना भाग फिक्स होगा कितना भाग कैसे पता चलेगा, वो इससे पता चलेगा। ये अगर नहीं लिखा होता तो हम नहीं बता सकते। टोटल कितने बिट का है, थर्टी टू बिट्स का है, राइट।
टोटल है थर्टी टू बिट्स का। थर्टी टू बिट में से इसका मतलब है कि लेफ़्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड तक जो यहाँ पे लिखा है चौबीस बिट, वो फिक्स है। क्लियर हो गया? मतलब यहाँ जो लिखा हो क्या फिक्स है। और उसको हम नेटवर्क बिट भी बोल देते हैं टेक्निकल भाषा में। ठीक है? तो अब अगर मुझे पहला आईपी एड्रेस निकालना, जो टेलीफोन निकालना फिक्स है, यहाँ चाहे कुछ भी लिखा हो, जब गिनती शुरू होगी ट्रिपल ज़ीरो शुरू होगी, यही तो होगा। तो उसी तरह जो आईपी एड्रेस है उसका फिक्स पार्ट पहले रिप्रेजेंट करो। ये पहला वन नाइन टू आठ बिट का है, ठीक है? तो वन नाइन टू क्या हो जाएगा? फिक्स हो जाएगा। ये तो बदलेगा नहीं, जैसे कि इसमें one nine one two zero. दूसरा वन सिक्स एट भी फिक्स हो गया, सिक्सटीन हो गया। तीसरा फाइव ये भी फिक्स हो गया, चौबीस हो गया, ठीक है ना? तो शुरू के तीन तो ग्रुप फिक्स हो गए। अब लास्ट वाले बीट में चाहे कुछ भी लिखा हो, आठों बिट की शुरुआत क्या होगी? All eight bits are the zero. और जब हमें लिखना होगा तो हम ज़ीरो लिखेंगे, स्लैश ट्वेंटी फोर करेंगे और कहेंगे ये इसका नेटवर्क आईडी हो गया। कितना आसान है। All are my getting point? कितना आसान है। फिक्स पार्ट तो ऐसे ही रहेगा, बाकी तो गिनती नेटवर्क आईडी निकल गया, एक मिनट में निकल गया। आपने बेसिक पकड़ लिया फटाक से आंसर। अगर मैं पूछूँ ब्रॉडकास्ट आईडी तो भैया फिक्स पार्ट वही रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे सारे बिट वन हो जाएँगे, सारे बिट वन हो जाएँगे तो वैल्यू क्या आएगी? टू फाइव फाइव। अभी मैंने बताया था, this is the broadcast ID. Clear हो गई? कितना आसान है। तीसरा आईपी रेंज, ये ज़ीरो देना नहीं और टू फाइव फाइव नहीं देना। आईपी कहाँ शुरू होगा? One nine two dot one six eight five dot one से शुरू होगा और टू फिफ्टी फोर तक जाएगा। ये तीनों पॉइंट समझ में आ गया? देखने में कितने लंबे लंबे सवाल थे और फटाफट आपके सामने आंसर आ गए। ठीक है, एक काम करते हैं, एक क्वेश्चन, इसी क्वेश्चन को मैं बदल देता हूँ। एक लिखता हूँ ten dot ten dot ten dot five, ठीक है, स्लैश ट्वेंटी फोर कर देता हूँ, ठीक है ना। तो सबसे पहले सभी लोग चैट में बताएँ नेटवर्क आईडी क्या होगा। आज इतना ही रखेंगे, नेटवर्क आईडी फटाफट लिखिए। अब अगर मेरी बात पकड़ ली है तो फटाफट नेटवर्क आईडी लिख सकते हो। वेरी नाइस, लिया ना फटाफट। और आप लोग भी आदत डाल लीजिए कि जब भी लिखें, आंसर बिल्कुल सही है रियाज सुहानी, लेकिन जब भी लिखना हो तो ऐसे लिखो, अभी से आदत डाल दो, अभी आदत बिगाड़ने की जरूरत नहीं है। ज़ीरो के साथ स्लैश ट्वेंटी फोर जरूर लिखो, ठीक है ना। और ब्रॉडकास्ट आईडी क्या होगा? ब्रॉडकास्ट आईडी शुरू के तीन तो फिक्स हो गए, टू वेरी, आप बिल्कुल सही लिखा, आयुष आप बिल्कुल ठीक है, इस तरह से ही लिखना है, ठीक है। आईपी रेंज कहाँ से होगा? Ten dot ten dot ten dot one से शुरू होगा और टू फिफ्टी फोर, इस ये जहाँ भी होगा वहाँ पे दो सौ चौवन, two fifty four computer laptop आप जोड़ सकते हो। सीधा सा मतलब है आप कितना जोड़ सकते हो? Two fifty four computer laptop आप जोड़ सकते हो।
क्लियर हो गई? अब इसी क्वेश्चन को थोड़ा सा हम हार्ड बना देते हैं। यही चीज है, ten dot ten dot ten dot अगर मैं लिखता हूं तो फाइव लिख के स्लैश सिक्सटीन कर दूं, अब बताओ, अब देखते पकड़ पाए कि नहीं। नेटवर्क आईडी, नेटवर्क आईडी क्या होगा बताओ? अगर स्लैश सिक्सटीन हो जाए बताओ, लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड से, बिल्कुल सही, आयुष का बिल्कुल सही है, रिका रिया का नहीं, बहुत आंसर दे दिया। सुहानी ग्रुप बी नहीं, अभी ये भी ग्रुप बी है ही नहीं। अभी आयुष मैंने ग्रुप की बात नहीं की है, इसे दिमाग से बिल्कुल गायब कर दो। जब हम ग्रुप की बात करेंगे मंडे में करेंगे, ठीक है ना, बिल्कुल, नहीं तो अभी कंफ्यूज हो जाओगे, क्योंकि अभी आप लोगों में क्या है, बुक्स में उल्टा पढ़ाया जाता है, मैं आपको ऐसे पढ़ा रहा हूँ जैसे लोगों ने बनाया,
Sir. Okay sir.
ठीक है ना, इससे आपको पक्का हमेशा के लिए क्लियर रहेगा। बिल्कुल सही लिखा। अभी बताओ ब्रॉडकास्ट आईडी क्या होगा, तो थोड़ा चेंज किया है, क्लियर हो गया ना, ठीक है। टेन डॉट टेन डॉट ये तो रहेगा ही, आगे सिक्सटीन बिट और वन, बहुत बढ़िया, रिया ने भी निकाल दिया, that is sixteen हो गया, ठीक है। और आईपी रेंज आप थोड़ा सा ये लिख के देखो आता है कि नहीं,
Ten dot
क्या होगा, ten dot
ten dot ten.
Zero dot one से स्टार्ट होगा और कहां तक जाएगा, आखिरी से एक पहले, ten dot ten dot two five five last वाले से एक पहले, टू फिफ्टी फोर। क्लियर हो गई बात, ठीक है। तो अभी हम आज कुछ नहीं रखते हैं और लास्ट वाले में हम class A B C D और आपका जो नंबर ऑफ आईपी और रेंज निकालेंगे, ताकि आपको याद रहे और परमानेंट याद रहे। आज की नहीं, ये पूरी जिंदगी काम आने वाली है, चाहे आप कंप्यूटर साइंस में सॉफ्टवेयर बना लें, इंजीनियरिंग में कर लें, या आज के मैनेजमेंट में पढ़े, सबके लिए बेसिक सी चीज हो गई है, ठीक है। और मैं नहीं चाहता इसके लिए आपको कोई किताब खोलने की जरूरत हो। क्लास ए बी सी डी के बारे में भी हम बात करेंगे, उसमें दोनों चीज खत्म, वो इतना ही टाइम लगेगा। मंडे को क्लास लेंगे, कल मैं हूँ नहीं, अगर मैं संडे को अवेलेबल हुआ तो मैसेज करूंगा, अगर लोग आप सभी लोग एग्री होंगे तो मैं क्लास ले लूंगा, कोई इशू नहीं है, ठीक है। कल क्लास नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो एनी कोई क्वेश्चन, ठीक है, ओके, मैं रिकॉर्डिंग शेयर करूंगा, एक बार और देख लीजिएगा। Thank you.
Thank you sir.